तो काफ़ी भारी डिमांड के बाद आज हम खेल रहे हैं बजमियाई और उतरे भाई साहब नो वो। शुद्ध भाषा में कहें तो ओ नो। लौंडे आए हैं कि नहीं आए उस चीज़ का हमें उतना पता है नहीं।
हाँ एक पीछे की तरफ पीछे वाले कंटेनर हो जाएगा साला ये कंटेनर
हमारे टीममेट ने बता दिया कि हाँ उधर साइड आए हैं। वो यार एक्चुअली क्या हुआ, जैसे गेम स्टार्ट हुआ हमारा गेम रिस्टार्ट हो गया। खैर स्वागत हो जाइए आप सभी लोग एक और धुआंधार चीर फाड़ वाले गेम प्ले के साथ। और हम यहाँ पर स्कारल और शॉटगन बोले तो हथौड़ा सिंह लेके चल दिए हैं लौंडों पे प्रहार करने।
पीछे वाले कंटेनर में
लेकिन क्या है ना कि थोड़ा थोड़ा हमारी फट रही है। नहीं ये भी जरूरी भाई, नेचुरल चीजें है ना, फटना भी एक नेचुरल चीज है।
नहीं भाई यहाँ पे नॉक
कोई बात नहीं, हम कुछ करने की कोशिश करते हैं। लौंडे की लोकेशन हमारे टीममेट बता रहे, लेकिन कोई हमारे पक्ष में नहीं आ रहा है। सब साले अस्सी कोस दूर भटक रहे हैं। अगर हमको कोई मार दे तो फिनिश होने के बाद ही ये कहेंगे कहाँ है लौंडा। खैर हमको फुट स्टेप आने शुरू हो गए हैं। इधर से ही आ रहा, आएगा आएगा सामने से आएगा। कस भाई कंफ्यूजन कर रहा है, भाग गया साला। अबे यार देखो, हम अपने टीम को आगे भेजते हैं निरीक्षण के लिए और वो लोग हमको बताते हैं कि यहाँ हो सकता है लौंडा, तो हम जाते हैं।
कंटेनर के अंदर आगा वाला।
अब देखो वो लोग मार सकते थे लेकिन क्यों नहीं मारे भाई, काबिलियत और योग्यता नहीं है ना। अब हर आदमी को हर आदमी नहीं मार सकता। जोनाथन हर आते जाते लौंडे से थोड़ी पिट सका है। खैर वो बात को इग्नोर करना कि मैंने इनको खुद ही रोका था।
कंटेनर के अंदर है लौंडे।
यहाँ पर लोकेशन बताया था यार, मुझे लग तो नहीं रहा यहाँ पर होएगा कोई। अरे है, है
इस वाले में
मैं कंटेनर में ढूंढ रहा हूँ भाई, कहाँ है लौंडे?
दो बंदे हैं दो बंदे हैं।
अबे है क... मैं इधर से ही तो निकला था अभी साला भाई, पूरा छलावा।
एक
अरे ये देखो ये, अबे मार दी भाई। भाई हमको ऐसे रहस्यमयी तरीके से मारा जा रहा है ना, हम खुद नहीं समझ पा रहे कौन कहाँ से मार के भाग गया। मैं तो यार भारत सरकार से कहना चाह रहा हूँ कि मेरे पीछे रहो वाले को छोड़ो, एजेंट एजेंट लगाओ, वो थोड़ा पता करे कि मेरे पीछे कौन लगा। ये देखो आया, मार इसको, मार तीन नंबर। अच्छा रुक जा रुक जा, छूट गया तो अब तो ये मेरा ही शिकार है। कहाँ गया? अरे अंदर ही है। अरे अरे फिर से धर लिया। अरे मार क्या भाई, इतनी खराब किस्मत के साथ खेल रहा हूँ। लगता है ग्रहण पड़ रहा था तब गेम स्टार्ट हुआ है। इसमें भाई मेरा कोई दोष ही ना है। देखो एक और लौंडा की आने की आवाज आई। ए तीन नंबर यार संभालना यार भाई, इस बार पूरा नाम निपटा जाए हमको कोई, साला मजाक के पात्र बन जाएंगे भाई। खैर गाइस यार रिकॉल तो हो चुके हैं और यार हीलिंग भी लगा लेते हैं। लौंडे आ रहे हैं। हाँ तीन नंबर संभालेगा। देखो शेर शिकार करने से पहले आज कोल्ड ड्रिंक नहीं, पहले फर्स्ट एड लगाएगा। चलो हो गया। किससे मारूं? इससे मारूं? नहीं इससे मारता हूँ, नहीं इसी से मारता हूँ, नहीं इसी से मारता हूँ। अरे मैं मारूंगा, मैं मारूंगा, मार दिया। अरे तीन नंबर, अबे यार भाई सॉरी भाई साहब, ये अबे अबे क्या कर रहा भाई तू, डरा क्यों रहा यार? अरे लौंडे आ रहे, लौंडे आ रहे। अरे भाग गया भाग गया। अरे वाह, दो तीन लौंडे आके गोला निकालो, मारो साले को। नहीं तुम नहीं मारना, रुको पहले हमें अपना कार्यक्रम निपटा लेने दो। लो भाई लो, दूर से आओ ना, लो गुड़ खाओ पानी पियो। अरे स्टील की बॉडी लेके आए हो का भाई? अरे वाह भाई साहब हीलिंग कर रहे थे। कोई बात नहीं गाइस, हो जाता है कभी कभी ना। क्या होता है कि नेट जो है बंदे के पास जाने के बाद भूल जाता है कि किसके पक्ष से लड़ रहा हूँ। फिलहाल यहाँ पे बोट आ गया था। देखो यार बोट लोग अगर मेरी वीडियो देख रहे हैं, वैसे वही लोग देखते हैं, मतलब तुम नहीं, तुम्हें नहीं डेडिकेट कर रहा हूँ यार, मतलब तुम्हारे जो टीममेट हैं, आप लोग के समाज से मेरा एक रिक्वेस्ट है कि यार अगर मैं कभी कहीं लड़ाई वड़ाई ले रहा हूँ तो आप लोग प्लीज़ दो मिनट अपनी टांग ना अड़ाया करें, लड़ाई खत्म हो जाने दिया करें।
अभी जैसे मैं बात कर रहा था तो भी ना आया करें, और जैसे ये भाई साहब अभी आए तो इन्होंने ठीक किया, इनकी कोई मिस्टेक नहीं है। और आया करें तो मेरे ही पास आया करें, मेरे टीममेट के सराउंडिंग में नहीं आया करें। और मेरे टीममेट के सराउंडिंग मान लो आप आए भी तो शॉटगन लेके आया करें, ताकि एक बार मारो तो इनकी फटके चौराहा हो जानी चाहिए। खैर I hope आप लोग मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे। खैर अभी हम चलाएंगे D S, D B S, D S P नहीं। खैर शेर शिकार करने से पहले एक बार कोल्ड ड्रिंक जरूर पीता है। तो यार शेर जो है शिकार करने के लिए आ चुका है लेटरिंग बेस। और यार यहाँ पे लौंडे हमको मिले नहीं, लौंडे के नाम पे यहाँ पे हमको एक बोट मिला है, वो भी काफ़ी अतरंगी था। साला पहले खड़ा था फिर बाद में बैठ गया। अरे माँ की मिसी हो गया बे, वापस लियो वापस लियो, ईगो हर्ट कर दिए भाई तो हमारा। भाग भी रहा तो खेल क्यों नहीं रहे हो भाई, भाग क्यों जाते हो बीच में? चलो तुम्हारे शेर भाई ने यहाँ पे एक चूहिए का शिकार किया, दम होना चाहिए भाई। क्या तुमने कभी सोचा कि लोग अपने आप को शेर कह के ही क्यों डेडिकेट करते हैं, जानवर कहने पे बुरा क्यों मान जाते हैं? वो क्या है कि इसके पीछे एक कहानी है। देखो बहुत सालों की बात है ये, यहाँ वो वाला सालों नहीं ईयर वाला सालों है, हाँ बहुत सालों पुरानी बात है। एक शेर जंगल में रहता था और एक दिन उसका आया अचानक से हैप्पी बर्थडे। उसको पता चला कि आज उसका बर्थडे है, तो वो केक लेने के लिए किराने की दुकान पे आया। तो अब केक लेने के बाद उसमें नाम लिखाने के बारी आई, तो नाम उसने लिखा दिया शेर, ऐसे ही अरे बिना किसी आधार कार्ड के। तो बात ये थी कि लोग अपने आप को शेर से डेडिकेट क्यों करते हैं, तो वो जाके उनसे पूछ रहा, मुझे क्या पता भाई, मैं अपना जानता हूँ बस। चलो गेम पर ध्यान देते हैं। अभी हम आ चुके हैं भाई साहब पोचिंकी, और यहाँ की मैं क्या देख रहा हूँ भाई की यार मेरे आंख के आगे से एक स्क्वाड जा रही है, और मैं काफी देर तक उसको देखता रहा, उस पर मेरी नजर थी कि देख रहा हूँ कि यार चले ही जा रही चले जा रही। बाद में जब ध्यान से देखा तो मेरी ही स्क्वाड थी, और बाद में फिर से हम चले ही जा रहे थे चले जा रहे थे, फिर हमको एक तो सामने स्क्वाड दिखी। माँ कसम चार छह लौंडे नॉक होने ही वाले थे, लेकिन क्या किया यार हमारे टीममेट ने गाड़ी आगे बढ़ा दी। और यार जो सबसे बड़ी मेन प्रॉब्लम थी वो यार हमारे पास स्कोप नहीं था। अगर माँ कसम स्कोप होता तो जूम करके पूरे लौंडे गिन लेता कितने गाड़ी में थे। फिलहाल यार ऐसा लग रहा है यहीं पे रुके हैं लौंडे, यहीं पे रुके ही हैं और जाएंगे कहाँ जाएंगे साले।
रिकॉल कर देगा ये हाँ उसका टायर वायर पंचर है।
भाई साहब एक लौंडे को मारे, वो एक तो दूसरा लौंडा गाड़ी लेके निकल लिया। अब उसको पता नहीं हमारी स्किल के बारे में। अब इनको लग रहा कि यार ये पा गए हैं गाड़ी तो ये भाई साहब भाग जाएंगे।
मैं इसके पैर में गोली मार
इनको पता नहीं कि हम इस तरह से दौड़ा के मारने का हमारा ये एक तरीका है। भाग साले, भागेगा कहाँ तक, बड़ी जल्दी रुक दिया। रुक जा रुक जा, बस इसको डीबीएस नहीं दबंग बोलते हैं, दबंग। खैर आ चुके थे भाई साहब इधर साइड, जहां पर भाई हम सुबह सुबह क्लच किए थे, शॉर्ट वीडियो में डाला था, नहीं देखा जाके देख लेना। और यार यहाँ आने के बाद भाई साहब हमें यहाँ फिर से लौंडे मिलते हैं।
बग्गी आगे एक और गाड़ी आ गई।
एक गाड़ी और आई हुई है, हटो यार तुम, बहुत आगे आगे नहीं किया जाता है, अगुवानी हम हैं यहाँ के। और कहाँ है, और कहाँ है? अरे फंस गया, फंस गया, आजा। वाह क्या छाती ठोक के मार खाया भाई। भाई ऐसे प्राउडली मार खाया करो यार। देखो अभी एक लौंडे के फुटस्टेप और आ रहा हमको,
इधर की साइड है। एक नहीं है कोई दो तीन है।
दो तीन है अबे। हाँ और बताओ कहाँ है? रुको रुको, पहले शेर शिकार करने से पहले एक बार बैंडेज लगाता है। देखो तुम्हारे मार्क के हिसाब से हमें वहीं लग रहा है, हमने वहीं किया है, और लेकिन वो नेड हमने अपने आईक्यू के हिसाब से किया था। चलो तुम्हारा ये शेर भाई एकदम तैयार हो चुका है फिर से शिकार के लिए, लेकिन शिकार करने से पहले एक बार कोल्ड ड्रिंक जरूर पीता है, वो भी हमने पी लिया है। अब हम फिर से शिकार उकार पे निकले हैं, इधर उधर गाड़ी लेके हांड रहे हैं। सामने हमको डपोर दिख गया है, लेकिन लौंडे कोई हमें मिल नहीं रहे हैं यार, लगता है बोट ही लोग बचे हैं।
अच्छे प्लेयर हुए तो वो हमें ढूंढ रहे होंगे।
अरे ये कौन सा फिलोसफी झाड़ दी है यार, ले दे के दो ही लौंडे तो बचे हैं। अब भाई साहब देखो इन दो लौंडों को ढूंढने के लिए हमने इतना पापड़ बेला, अगर इतना पापड़ हम रियल लाइफ में बेलते तो भाई आज हम एक अच्छे सफल इंटरप्रेन्योर होते। लेकिन क्या करें भाई, हमारे अच्छे खासे किल हो गए हैं। बताएंगे नहीं कि यार हमारे इतने किल हो गए, क्योंकि यार देखो किल बताने से क्या होता है ना, आदमी अपने आप को प्रूफ कर रहा होता है कि वो प्रो प्लेयर है, और मुझे तो प्रूफ करने की ज़रूरत है, इसलिए मैं बताना चाहूँगा मेरे तेरह किल हो गए हैं, मतलब तेरह किल हो चुके हैं। और यार लौंडा मिल जाए तो भाई पंद्रह भी हो जाएंगे। तो इस शरापित दुनिया से मैं यही कहना चाहूँगा कि मेरे किल के साथ कोई झोल झाल ना किया जाए, कृपया करके मुझे दो के दो किल प्रदान कर दें मेरे शरण में ला। अरे रुको भाई, तुम मार रहे हो क्या? रुको, हमारे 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 भाई माँ किया, हम एक्चुअली डपोर लूटने लग गए और हमारा गाड़ी यहाँ धोखा दे दी। गाइस यार हमारे लौंडे को मार दिया यार। अब यार अरे हे, मिल गया। अरे मर जा, अरे साले इसकी बहन का, अरे मैया बहुत ऊपर नीचे कर रहा, रुक, उधर ही रहो, उधर ही रहो, तीन चार लौंडे उधर ही रहो, भाग जाओ भाग जाओ, उधर ही भाग जाओ, गाड़ी लेके इधर ना हो। अरे इसकी माँ का आंख, ये कहा इतना वो कर रहा बे तू, किस बात का हटे साले, जूते जूता मारूंगा दौड़ा के, भागना नहीं भाई, गोला कर रहा बे। अरे वाह क्या बात है, क्या बात क्या है, आधा मसला तो हमने ऐसे ही सुलह कर दिया, अल्ले वो पूरा सुलह हो गया। दिक्कत कहाँ आ रहा, जब किचन डिनर खुद तुम्हारे घर को आ रहा। ओ भाई साहब एक एक मिनट, पूरा स्टैचू लगाना है, सोमदत्त पांडे पढ़ाई लिखाई पे ध्यान दे। खैर यार आते हैं अब दूसरे गेम प्ले पर। इसमें भाई साहब हमारे दो किल हो चुके हैं, इस चीज़ की खुशी है, लेकिन इसके पीछे एक बहुत ही गहरी बात है कि हम एक बार मर चुके हैं, दोबारा रिकॉल हो क्या है, पीछे हमारे लौंडा आ गया गया। देखो हर जगह टिप टुप चल रहा है, तो इस चीज़ से आपको ज़्यादा डरना नहीं है, क्योंकि ये लोग बोट हैं यार। अब यार देखो बाहर से एक तो लौंडा हमको सता रहा है काफ़ी देर से, इसलिए हम चढ़ाए भाई छपरे पे। यहाँ से भाई एम लगा के मारेंगे और ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना हमको।
अरे ना मरेगा के? बिल्कुल कहीं नहीं मरेगा भाई, हमारे कंट्रोल में सबको। अब यार देखो दूर से हम उसको मार के काफी प्रसन्न हो गए थे, खुशी के मारे उछलते कूदते जा रहे थे, तभी ये वाला लौंडा बीच में आके भाई भेड़ मार दिया। अब देखो भाई साहब क्या करता हूं मैं। अरे साले कुछ करने के योग्य छोड़ दे, हरामी फिनिश करने आया था भाई। भाई मैं प्रोमिसेस इधर मेंटेन कर रहा हूँ, ये कर दूंगा वो कर दूंगा, ये साला हमको फिनिश करने आ गया। देखो वैसे तो शेर शिकार करने से पहले कोल्ड ड्रिंक पीता है, लेकिन आज कोल्ड ड्रिंक नहीं पिएगा, आज केवल फर्स्ट एड लगाएगा। अब देखो शेर का जो ईगो है ना वो सेटिस्फाई करना है भाई, हमको मारा है भाई उसने, ऐसे थोड़ी काम चलेगा। भाग कहे जाते हो बे तुम लोग, हम उतनी देर से काहे लिए गणित लगाते रहे वे। मार ले मार ले, खुश हो जा तू ही। हो गया, कर लिया जितना ढिचका ढिचका करना था। अब यार देखो भाई साहब हम वहां से सारा मामला निपटा के आ जाते हैं यहाँ, और यहाँ पर आते एक लौंडे को हमने कचर दिया। ये भाई टीपीपी ले रहा था यार, मतलब यहाँ पे दो युद्ध चल रहा है, मतलब दो गुटों के बीच में, इधर वाले में भी है। एक काम करते हैं हम भी यार इसी में इसी में पार्टिसिपेट करना है हमको, ऐसे जगह रोक दो जहाँ अच्छे से मेंटेन कर पाए। अच्छा भाग दौड़ मची हुई है, सामने लौंडा भी एक तो लैंड करता हुआ दिख गया हमको। ऊपर विंडो से कोई ना मिल सका यार, गया ऊपर गया, लेकिन अभी रस नहीं करेंगे, वो भाई रिवाइव हो जाएगा, गोला कर सके हम। देखो जिस हिसाब से यहाँ पे फायरिंग चल रही है, अगर इनके जगह मैं होता तो भाई अब तक काम ख़त्म कर देता। या मैं मैं डर के वापस नहीं जा रहा हूँ भाई, काम खत्म करने जा रहा हूँ भाई। इतना बड़ा डायनासोर है इवेंट में, तरीके से मारेंगे ना लौंडों को। ये देखो एक तो इधर लूट रहा था, अब एक किल ही नहीं आया भाई, तो भारी मिस्टेक हो गया है। आओ बे बचाना, एक कवर देना। अरे लह गया क्या, अरे लह गया, अरे अरे लहा दिया यार भाई साहब। ओ भाई साहब संजय प्रधान रिवाइव कर, अरे अंदर चल बे भाई खत्म। वो क्या है कि दोस्तों मैं ना हताश हो गया, निराश हो गया, टूट गया। खैर आज की ज्ञान की बात करूंगा कि रिवाइव ऐसे करो कि रिवाइव होने वाला ही ना बचे।